हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय और आप ये video Ajay telecom YouTube channel पर देख रहे हैं। दोस्तों, आज मैं आपको एक टूल देने वाला हूँ जो कि फ्री वर्जन का, वो पेड वर्जन का है। मैं आपको फ्री वर्जन का दूंगा, जैसा कि मैंने एक पोस्ट भी डाला था इसके ऊपर। तो देख लीजिए, मैं इस टूल का नाम नहीं बताऊंगा, आप टूल देख के समझ जाओगे। बाकी मैं स्क्रीन पे इसका नाम लिख दूंगा, क्योंकि अगर मैं इस टूल का नाम लूँगा और इस पर काफ़ी वीडियो बनाऊँगा तो मेरे चैनल पर स्ट्राइक वगैरह भी आ सकता है, इसलिए मैं इसका नाम नहीं लूँगा। आप स्क्रीन पर देख लीजिए या फिर मैं टाइप कर दूँगा, आप देख लीजिएगा। ये दोस्तों देखिए, ये जो है फ्री वर्जन का है, इसमें सब परफेक्ट वर्क कर रहा है, ऐसा नहीं है। आप मेरा ये जो डेट है यहाँ नीचे देख लीजिए और टाइम भी देख लीजिए, टूल में भी देख लीजिए, अभी नौ सत्रह हो रहा है और मैं रिकॉर्ड भी नौ सत्रह पे कर रहा हूँ। बाकी डेट भी आप देख लीजिए। कुछ बंदों को लगता है कि वीडियो फेक है या पहले का वीडियो है, ऐसा कुछ नहीं है, देख लीजिए। और दस छः बाईस नीचे भी हमारा डेट है और दस छः बाईस जो कि आज का डेट है और टूल में भी वही सेम डेट है। और यहाँ पर आप ये टेक्स्ट भी देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है रेड कलर में। बाकी यहाँ पे देखिए सारे के सारे जो मॉडल्स हैं वो सारे अवेलेबल हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये है कि ध्यान रखिएगा, ये ऑनलाइन वाला टूल है, आप सभी को पता होगा, बताने की ज़रूरत तो ज़्यादा है नहीं। और एक भाई ने कमेंट किया था कि उनके पास एक टैब है जो गवर्नमेंट से सबको मिला हुआ था स्कूल की तरफ से, तो मैं वो बता दूं भाई, वो शायद ए सेवन है या ए सेवन लाइट होगा। तो आप सैमसंग टैब में जाइएगा और यहाँ पे ए सेवन सर्च करेंगे तो यहाँ पे नीचे आपको देखिए मिल जाते हैं Samsung tab A seven lite L T E, A seven lite WiFi, A seven lite और ए सेवन लाइट। काफ़ी सारे यहाँ पे मॉडल हैं जो कि आई सी के ऊपर डिपेंड है। इसमें देखिए एम टी के भी है और क्वालकम भी है, दोनों में आप चेक कर लीजिएगा। आई सी के हिसाब से आप यहाँ से उसको जो है फ्लैश भी कर सकते हैं या फिर उसका FRP या पैटर्न जो भी लगा है आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों टूल एकदम परफेक्ट वर्क करता है और ये कब तक वर्क करेगा मैं ये कंफर्म नहीं बता पाऊँगा, जब तक अपडेट नहीं आएगा तब तक ये वर्क करेगा। अगर आप वीडियो दस दिन या पाँच दिन बाद देख रहे हो तो शायद ये टूल वर्क ना करे, तो उसके लिए आप कमेंट मत करिएगा कि फेक वीडियो है या फिर वीडियो वर्क नहीं करता। मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ सारे के सारे जेन्युइन होते हैं, कोई फर्जी वीडियो नहीं होता है। बस टाइम का जो है कि इधर उधर हो जाता है तो बंदों को फेक लगता है। बाकी देखिए यहाँ पे सारे मॉडल्स हैं जो कि होते हैं, टूल ही वही है दोस्तों। और यहाँ नीचे भी देख लीजिए, यहाँ नीचे मैं आपको दिखा दूंगा, थोड़ा सा जूम करके देख सकते हैं, ये यूज़र नेम है और मेरे ये पीसी का यूज़र नेम है। तो इसको कैसे यूज़ करना है दोस्तों मैं बता दे रहा हूँ। इसका जिप फाइल का पासवर्ड मिल जाएगा आपको वीडियो में कहीं ना कहीं, तो वीडियो के स्किप मत करिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। आप अगर हमारे नए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले एक फ़ाइल का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, आपको वहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ये जिप फाइल में होगा, तो इसको आपको जो है एक्सट्रैक्ट कर लेना है।
तो मैं पहले इसको एक बार कट कर दे रहा हूँ, फिर से आपको चालू करके दिखा दूँगा। जिप फाइल को आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करते समय ये पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड आपको डाल देना है, जो कि मैं वीडियो में कहीं दे दूंगा। दोस्तों वीडियो में मैं इसलिए देता हूं ताकि हमारा भी जो चैनल है नया है तो उसका वॉच टाइम बढ़ेगा। काफ़ी लोगों को लगता है कि फेक है या फिर वीडियो में पा-, पासवर्ड नहीं मिलता, तो वीडियो में पासवर्ड मिलता है, आप ध्यान से नहीं देखोगे तो नहीं मिलेगा। बाकी काफ़ी बंदों को मिल जाता है, तो आप कमेंट वगैरह भी पढ़ लिया करो, ऐसा नहीं है कि फर्जी है, पासवर्ड देता ही नहीं हूँ, पासवर्ड देता हूँ, बस ये है कि एक स्पेसिफिक जगह पे देता हूँ। आप अगर वहाँ तक पहुँच गए तो मिल गया, नहीं तो अगर स्किप करोगे तो पासवर्ड नहीं मिलेगा। तो देखिए हमने यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लिया है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे हमको जो कि चार फाइल्स मिलते हैं और यहाँ पे देखिए एक है पास न्यू टू टू जीरो, तो इसको जो है ये उसका पासवर्ड है दोस्तों। बाकी यूज़र नेम मैं इसमें नोट करूं या ना करूं आपको पता ही होगा। तो चलिए मैं आपके सामने जो है इसमें यूज़र नेम भी डाल दे रहा हूं। ये देखिए इसका जो यूज़र नेम है ये है, पुराना वाले ही है यूज़र नेम, बट पासवर्ड इसका ये है, पासवर्ड चेंज हो गया, इसीलिए काफ़ी लोगों का जो है वर्क नहीं कर रहा है और ये अपडेट भी हो गया है तो इसलिए भी नहीं वर्क करता है। तो देखिए यहाँ पे ऐसा आपका ओपन हो जाएगा। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको लोडर पे जो है क्लिक करना है। मैं टूल का नाम नहीं लूँगा, टूल का नाम लिखा हुआ। लोडर पे क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके एस कर दीजिएगा। एस करने के बाद दोस्तों क्या है, कभी-कभी किसी किसी में डाउनलोड लेने लगता है लेटेस्ट वर्जन में, तो लेटेस्ट वर्जन में जब डाउनलोड ले तो आपको जो है ये जो आपने एक्सट्रैक्ट किया है इस फाइल को एक बार डिलीट कर दीजिएगा। डिलीट करने के बाद फिर से एक्सट्रैक्ट कर लेंगे तो वो जो है डाउनलोड नहीं मांगेगा। तो थोड़ा सा ये समय लेगा लोडर हमारा ओपन होने में, तब तक आप वीडियो में बने रहिए। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हैं या फिर सीख रहे हैं, जो भी करते हैं, तो आप चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो हमारा लोडर जो है वह थोड़ा सा समय ले रहा है ओपन होने में, तो वीडियो में बने रहिए। मैं थोड़ा सा वीडियो को कट कर दूंगा अगर समय लेगा तो। देखिए हमारा जो लोडर है वो ओपन हो गया है और हमने एक बार यहाँ पे लॉगिन किया था और ये रिमेंबर पे टिक करा था, इसीलिए हमारा यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड उठा लिया। अगर आप इससे पहले कोई और लोडर यूज़ कर रहे होंगे किसी और का, तो आपका यहाँ पे यूज़र नेम उठा लेगा। और यहाँ पे देखिए आप रिमेंबर पे अगर आप क्लिक कर देंगे नया वाला यूज़र नेम और आईडी पासवर्ड डाल के, तो ये जो है हमारा वही रहेगा। बाद में फिर आप जब ओपन करेंगे तो यही हमारा सेम रहेगा। तो देखिए जो हमने वहाँ पे डाला था वही यहाँ पे यूज़र नेम रहेगा और पासवर्ड जो यहाँ पे है देख लीजिए, ये पासवर्ड जो मेन है, पासवर्ड अगर आप गलत डालेंगे तो ओपन नहीं होगा। लास्ट टाइम में आप कुछ भी जो मैंने पीछे वीडियो दिया था इसके पहले, उसमें कोई भी पासवर्ड डालते थे उठा लेता था, बट इसमें एक स्पेसिफिक पासवर्ड लगा हुआ है, वो पासवर्ड आपको डालना ही पड़ेगा, नहीं तो ये ओपन नहीं होगा। तो देखिए हमने यहाँ पे पासवर्ड पेस्ट कर दिया। अब सिंपली लॉगिन पे क्लिक करेंगे और हमारा ये जो है बस नेट आपका कनेक्ट होना चाहिए दोस्तों। देखिए हमारा नेट नीचे कनेक्ट है, नेट नहीं कनेक्ट होगा तो ये ओपन नहीं होगा, आप सबको मालूम है। तो हमने यहाँ पे लॉगिन कर दिया है। देखिए अभी क्वेरी एक्सेस दिखा रहा है, तो हम फिर से एक बार लॉगिन करेंगे।
ये एक दो बार क्वेरी एक्सेस आ जाता है, अगर फिर भी नहीं हो तो आप एक बार एक्सट्रैक्ट जो किए हैं फोल्डर उसको डिलीट करके फिर से एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा, वो ओपन हो जाएगा, कोई इशू नहीं आएगा। अभी भी देखिए हमारे में क्वेरी एक्सेस का जो है ऑप्शन आ रहा है, तो वीडियो में बने रहिएगा, मैं इसका जो है सोल्यूशन इसी वीडियो में बता दूंगा। वीडियो हल्का सा लंबा हो जाएगा अगर ये क्वेरी एक्सेस ज़्यादा टाइम देगा। देखिए अभी क्वेरी एक्सेस दे रहा है। ये नेटवर्क हमारा स्लो रहता है तभी ये क्वेरी एक्सेस का जो है ये ऑप्शन देने लगता है, नेटवर्क के ऊपर भी डिपेंड होता है। देखिए मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया, अभी भी साइन इन हो रहा है। देखिए फिर से क्वेरी एक्सेस आ गया। दोस्तों थोड़ा सा मेरा नेटवर्क शायद स्लो है, तो स्लो की वजह से भी ऐसा दिक्कत आता है। मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा अगर ज़्यादा लंबा टाइम लेगा तो, बट मैं वीडियो को जो है इसी वीडियो में आपको सोल्यूशन बता दूंगा इसका कि ये क्वेरी एक्सेस क्यों आ रहा है और आप इसका सोल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं। देखिए हमारा जो क्वेरी एक्सेस था दोस्तों ऑटोमेटिक हट गया। हमारे नेटवर्क का स्पीड जो था वो थोड़ा सा स्लो था, इसलिए वो क्वेरी एक्सेस आ रहा था, एरर आ रहा था। अभी देखिए हमारा, हमने कुछ नहीं किया है, जैसा था वैसा ही चल रहा है। बाकी हमारा जो है ये लॉगिन हो गया। अभी यहाँ से थोड़ा सा लोड लेगा, थोड़ा समय लेता है दोस्तों, फ्री का है तो थोड़ा सा समय तो लेगा ही। देखिए आपके सामने स्क्रीन पे देखिए चल रहा है, कहीं पे वीडियो कट नहीं है या फिर कहीं पे जो है हमने फास्ट फॉरवर्ड भी नहीं किया है क्वेरी एक्सेस के टाइम में। और देखिए हमारा ओपन हो रहा है। देखिए सारे के सारे जो टूल्स हैं वो, सॉरी जो सारे मॉडल्स हैं वो लोडिंग हो रहे हैं। लोडिंग होने के बाद ये देखिए हमारा टूल जो है ये ओपन हो गया, ये परफेक्टली अभी वर्क करेगा। दोस्तों अगर आप और कहीं से इसको जो है डाउनलोड किए हैं, आपने काफ़ी वीडियो देखा होगा, तो उसको आप डिलीट कर दीजिएगा और उसके बाद जो मैं ये दे रहा हूँ टूल, इसको डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट करिएगा, जैसा कि मैंने वीडियो में बताया। सेम अगर आप उसी तरीके से करेंगे तो आपका हो जाएगा। अगर आप जो है हल्का सा कहीं पे स्किप कर देंगे, कोई भी स्टेप वगैरह मिस कर देंगे, अभी देखिए जैसे कि क्वेरी एक्सेस आ रहा था तो कई बंदों का ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है तो उसी पे छोड़ देते हैं और वीडियो पूरा देखते नहीं है तो उनका टूल वर्क नहीं करता है। आप वीडियो को पूरा देखा करिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ कोई फेक नहीं होता है, सारे के सारे वर्किंग होते हैं। बाकी वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर आप हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।